हे गाइस हेलो ये देखिए मैं क्या बनाने आ गई हूँ शाम को, dal ke pakode, क्योंकि सर्दी काफ़ी हो गई है, हमारे यहाँ बारिश हो रहा है तो इसलिए पकौड़े खाने का बड़ा मन कर रहा था तो मैंने डाल दिया यहाँ पे हल्दी और स्वाद अनुसार नमक। अब ये जा रहा है मिक्सी में। फ्रेंड्स, हमारा प्यूरी बन के रेडी है। यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही अच्छी तरह से ये बन चुका है। और यहाँ पे मैंने कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दिया और साथ में क्या क्या लिया है डालने के लिए वो दिखाती हूँ। दो हरी मिर्च, कटा हुआ बारीक धनिया ले लिया मैंने, एक प्याज ले लिया है और एक छोटा सा शिमला मिर्च ले लिया है। तो देख सकते हैं, जो कि अभी मैं मिक्स नहीं करूँगी, मुझे बेटी के लिए निकालना है दो चार। तो यहाँ पे तेल डाल रही हूँ मैं, मुझे रिफाइन ऑयल पसंद नहीं है पकौड़े तलने के लिए ख़ासकर। तो यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल डाल दिया मैंने और मैंने निकाल भी लिया है बेटी के लिए। और यहाँ पे सारा जो कुछ मैंने काटा हुआ था सब मिक्स कर लिया है। अच्छे तरह से हमें मिक्स करना ताकि जो कुछ भी है वो आपस में घुल मिल जाए। तो मैंने मिक्स कर लिया बहुत अच्छे तरह से। और यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स, बेटी को बलून चाहिए, एक ही बलून था घर पे तो वो फूट चुका था, तो जो था उससे मैंने छोटा सा बलून बनाया है। और देखिए कितना प्यारा लग रहा है बलून। और इससे क्या है, बेटी अच्छे से खेल पाएगी और मैं अच्छे से पकौड़े तल पाऊँगी। वो बार बार आ जा रही है अपने पापा के पास से, किचन में बार बार आ रही है। और यहाँ पे मुझे देख सकते हैं अब तलना स्टार्ट कर दिया मैंने। बहुत ही अच्छा स्मेल आ रहा है फ्रेंड्स, बिलीव कीजिए आप, बहुत ही अच्छा लगता है मुझे दाल का पकौड़ा। तो यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से मैंने इतने सारे डाले हैं कि फटाफट से हो जाए। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं ना, देख के मुंह पे पानी आ रहा है, पता नहीं आप लोग को आ रहा है या नहीं आ रहा है, नहीं बता सकती, लेकिन मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है। तो टमाटर सॉस ले लिया मैंने, यहाँ पे प्लेट रेडी है। ओ my God, सुगंध इतना अच्छा आ रहा है ना, तो रुका नहीं जा रहा। अब चलिए टेस्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने टेस्ट करने के लिए ले लिया है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा हुआ है फ्रेंड्स, ऊपर से क्रंची अंदर से सॉफ्ट।
हरी मिर्च में चबा चबा के खा रही हूँ मतलब बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है तीखा तीखा। आप लोग क्या कर रहे हैं बैठे बैठे सिर्फ़ रेसिपी देख रहे हैं। रेसिपी पसंद आई तो जाइए, बनाइए और इन्जॉय कीजिए बारिश का। तो बाय बाय, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, नई रेसिपी के साथ। तो आप लोग को अगर वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करते जाइएगा, लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिएगा। तो बाय बाय।